dictation start होगा पाँच सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत की 80 प्रतिशत जनता गांवों में निवास करती है। विराम। गांवों की अपनी एक परंपरागत संस्कृति है जो शहरों की संस्कृति से सर्वथा भिन्न है। विराम। गांवों में प्रचलित आचार व्यवहार, रहन सहन, वेशभूषा भारतीय ग्रामीण संस्कृति है। विराम। ग्रामीण जनता में प्रचलित रूढ़ियों, धार्मिक परंपराओं, विचार सरणियों व जीवन मूल्यों का समग्र रूप ही भारत के गांवों की संस्कृति है। विराम। भारतीय ग्राम ग्रामीण संस्कृति की आत्मा है। विराम। भारतीय ग्रामीण संस्कृति की सर्वोत्तम विशेषता है आस्तिक भाव। विराम। भारत का ग्रामीण जन प्रभु की सत्ता का घोर विश्वासी है। विराम। वह दारिद्र्य, दीनता, अत्याचार और पीड़ा को अपना ही कर्म फल मानता है। विराम। धर्म के प्रति उसकी अंधभक्ति है, इसलिए वह धर्म भीरु भी है। विराम। वह थोते और शास्त्र विरुद्ध धार्मिक प्रपंचों बंधा है। विराम। उसे धार्मिक आडंबरों में जीवन का स्वर्ग दिखाई देता है। विराम। प्रभु के प्रति भारतीय ग्रामीण के मानस में विद्यमान श्रद्धा और विश्वास है। ग्रामीण संस्कृति को शक्ति प्रदान करते हैं। विराम। पैरा। ग्रामीण संस्कृति की दूसरी विशेषता बंधुत्व की भावना है। विराम। ग्रामीण जन दुख सुख में परस्पर साथ देना अपना कर्तव्य समझते हैं। विराम। अभाव के क्षणों में परस्पर सहायता करना, कोमा खुशी के अवसर पर सबका सम्मिलित होना ग्राम संस्कृति का मुख्य गुण है। विराम। गांवों में बहन बेटी की इज्जत सुरक्षित है। विराम। शत्रु भी बहन बेटी की ओर बुरी निगाह तथा उंगली उठाकर नहीं देखता। विराम। पैरा। गरीबी और अज्ञान के कारण धोखाधड़ी ग्रामीणों का स्वभाव सा बन गया है। विराम। वहाँ दिल की सफाई और ईमान की सच्चाई बहुत कम देखने को मिलती है। विराम। चीज लेकर भूल जाना, दूसरे की नहर का पानी काट लेना, अनाज चोरी कर लेना, दूसरे के खेत में पशु घुसा देना ग्रामीण स्वभाव है। पैरा। बेईमानी, शैतानी, ईर्ष्या, द्वेष तथा वैर विरोध ग्रामीण संस्कृति की आंतरिक व्यथा कथा है। विराम। छोटी छोटी बातों पर मन मुटाव होना ग्रामीण स्वभाव है, इसलिए दूसरे के खेत में खड़ी फसल कटवा देना, खलियान फुंकवा देना, हलवाई चरवाहे मजदूरों को बहकाना भड़काना, पशुओं को हंकवा देना, झूठी निंदा स्तुति करना ग्रामीण स्वभाव के अंग है। विराम। मन मुटाव शत्रुता में बदलती है तो एक ओर हत्याओं का सिलसिला शुरू होता है और दूसरी ओर मुकदमेबाजी का चक्कर। शत्रुता और मुकदमेबाजी का व्यसन ग्रामीण नारी बच्चे को छुट्टी में घिलाती है और रक्त देकर सींचती है। विराम। शोषण ग्रामीण संस्कृति का अभिशाप है। विराम। सेठ साहूकार जमींदार और गांवों का देवता पंडित ग्रामीणों को हर तरह से चूसते हैं। विराम। ऋण देकर जीवन भर सूद भरवाते हैं और मूल राशि के उपलक्ष्य में बंधुआ बनाते हैं। विराम। गांवों का पंडित धर्म कर्म के नाम पर जी भर कर लूटता है। विराम। रही सही कसर पूरी करते हैं। सरकारी अधिकारी चूसी हुई गुठली को राजनेता, राज कर्मचारी, पुलिस, नंबरदार, तहसीलदार, जिलाधीश बेरहमी से निचोड़ते हैं। ऋण दिलाने में कमीशन, उर्वरक दिलाने में बेईमानी तथा फसल बेचने में हेरा फेरी ग्रामीण शोषण के द्वार है। विराम। बचा खुचा सम्मान संपत्ति अदालती अमलों के सिल लोढ़े की रगड़ में समाप्त हो जाती है। विराम। उनका जीवन मृत्यु से भयंकर है। विराम। क्योंकि उनकी जीवन उच्छ्वासयुक्त मरण है। विराम। झूठी शान ग्रामीण संस्कृति की भाल पर कलंक है। ग्रामीण जन जन्मोत्सव, विवाह तथा धार्मिक आयोजनों पर झूठी शान दिखाने में गर्व अनुभव करता है। इस गर्वानुभूति के लिए चादर से बाहर पैर पसारता है, ऋणी बनता है, भविष्य को अंधकार का निमंत्रण देता है। पैरा। बीमारी में ओझों, गुनियों एवं मंत्र फूंकने वालों की शरण जाना, गंडे ताबीज पर आस्था रखना, पोए पीर पूजा में श्रद्धा प्रकट करना ग्रामीण संस्कृति की नियति है। विराम। नियति से नियत बिगड़ी। विराम। अंधविश्वास सुरसा के मुंह की तरफ फैला, बिल्ली रास्ता काट गई तो अपशकुन हो गया, पानी भरा लोटा हाथ से गिर गया या किसी ने पीछे से आवाज दे दी तो कार्य में असफलता मिलेगी। विराम। मार्ग में एकाक्षी के दर्शन हो गए और दुर्भाग्य से वह ब्राह्मण हुआ तो समझिए प्राण जाहि बस संशय नाही। विराम। पैरा। संस्कृति संस्कार से बनती है। विविध साधनाओं की सर्वोत्तम परिणति संस्कार है। विराम।
साधना साधन के बिना पंगु है। विराम। साधन विवेक से प्राप्त होते हैं। विराम। विवेक का उद्गम शिक्षा, ग्रामीण संस्कृति की अभिशाप माँ शारदा के प्रति विमुखता के परिणाम है। विराम। ग्रामीण संस्कृति के मूल्यों में परिवर्तन के लिए ग्रामवासियों को शिक्षित करना होगा, उसे ज्ञान प्राप्ति के सभी संभव साधन उपलब्ध कराने होंगे। पैरा। ग्रामीण जीवन में सांस्कृतिक परिवर्तन के लिए जीवन जीने की जरूरतों को उपलब्ध कराना होगा। शुद्ध स्वस्थ पेयजल, ऋतु अनुकूल वस्त्र तथा पक्के मकान, पक्की सड़कें, यातायात के सुगम साधन तथा आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित औषधालय, अस्पताल उपलब्ध कराने होंगे। सभ्यता की ये उपलब्धियां सांस्कृतिक परिवर्तन की दर्पण बनेगी। किसान कठोर परिश्रम, त्याग और तपस्वी जीवन का दूसरा नाम है। किसान का जीवन कर्मयोगी की भांति मिट्टी से सोना उत्पन्न करने की साधना में लीन रहता है। वीतराग संन्यासी की भांति उसका जीवन परम संतोषी है। तपती धूप, कड़कती सर्दी और घनघोर वर्षा में तपस्वी की भांति वह अपनी साधना में अडिग रहता है। सभी ऋतुएं उसके सामने हंसती खेलती निकल जाती हैं और वह उनका आनंद लुदेतता है। यह उसके जीवन की विशेषता है। सृष्टि का पालन विष्णु भगवान का कार्य है। मानव समाज का पालन किसान का धर्म है। अतः किसान में हम भगवान विष्णु के दर्शन कर सकते हैं। प्राणी मात्र के जीवन को पालने वाले किसान का तपस्या, पूर्ण त्याग, अभिमान रहित उदारता, क्लांति रहित परिश्रम उसके जीवन के अंग हैं। उसमें सुख की लालसा नहीं होती। समाप्त।